मुंबई, हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कही बार से है इसकी शुरुआत हुई थी 1993 सीरियल बॉंब ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 ताज 26 ग्यारण मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बकी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई आंटी टेर्रिस्म स्कॉर्ट के एक युदा की मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलिजन देखकर गोली नहीं चलाती क्रिमिनल रिकॉर्ड देखकर ठोकती है हमारी इंटलिजन्स के हिसाब से तुम्हारी तरह 40 लोग और हैं जो लशकर के स्लीपर सेल बनकर हिंदुस्तान में सालों से रह रहे हैं अभी उनका वक्त आया नहीं जब वक्त आएगा तुम्हें उन्हें ढूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे ढून लिया तेरे बाकी साथियों को भी ढून लेंगे 93 में एक टन RDX आया था जिसमें से सिर्फ 400 किलो इस्तमाल हुआ और पूरा मुंबई हिल गया 600 किलो आज भी कही दफन है हंदोस्तान ने मेरी किसमत पदली अब मैं हिंदोस्तान की किसमत पदड दूगा मेरे बच्चे पीवी अबो को सिंदा चला दिया उन लोगोंने हां मानता हूं कि तुमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत था लेकिन तुमने भी तो सेकड़ो मासुमों की जाने ले ली उसका क्या रुख जाए जहन में और भी पुनिस आपसेज अपना काम कर रहे हैं लेकिन कोई भी ड्यूटी के लिए अपनी बच्ची की जान खत्रही में नहीं रालता है इंटलिजिंस प्यूरो की थेरी शायद सही है लशकर का अगला टारगेट है मंबयो का सुर्या वो लोग कब आएंगे यह में नहीं जहनता और वो आएंगे ज़रूर इस बार आएंगे ना तो देख लेंगे सालों को क्या करें सर शिफगर चले ये काम एक ही कमी ना कर सकता है इधर अल्लग लेवल का धंदी चल रहा है सर ये लोग साथ गाड़ी में बॉम फिट की है जिस कोली से तू मरेगा उसके उपर आईसा बड़े में लिखाऊंगा मेड इन इंडिया अक्खा पबली को मालू है कोन आने वाला है तेरे को नहीं मालू है गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा की क्यों आता है और तू हर बार हेलिकॉप्टर पे लटकता है किसका ज्यादा बड़ा है एंट्री कोई फरकने पड़ता है चलो अभी आप जानते हैं कोन है नाईम खान तीस साल इमांदारी से पुलिस के डूटी किया है इन्हों और अब इनका बेटा अबबास हमारे अंटी टेरिरिस्म स्कॉड का इक होनार आफिसर है ये है हिंदुस्तान के मुसल्मान आया पॉलिस पंडूली गांजर रोजर यो आपन पेट्रोलिंग बेहरों सपर्माई होगा रोजर लेखर नाउन होगाई